एक शब्द है अंदरूनी। तो स्टूडियो में अंदरूनी को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, हिंदी में क्या अर्थ और मतलब होता है, दोनों में जानेंगे। एग्जाम्पल से सेंटेंसेस में यूज करके अच्छी तरह से समझेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और समझते हैं। हिंदी में सबसे पहले समझते हैं अंदरूनी क्या मतलब होता है। अंदरूनी का मतलब होता है अंदर का, भीतरी बातों से संबंधित। अंतरंग भीतरी भाग, अंदर की तरफ का, घरेलू या आंतरिक, मतलब अंदरूनी। इंग्लिश में अंदरूनी को बोलते हैं domestic, inboard, inlying, internal, interior, inner, inward, intrinsic, ental and etc। मतलब और भी इंग्लिश में इसके शब्द हो सकते हैं अंदरूनी के। एग्जाम्पल से सेंटेंसेस में समझते हैं शब्द को यूज करके अच्छी तरह से। जैसे बोलेंगे आम बोलचाल में तो इस तरह से शब्द को प्रयोग करेंगे कि यह उसके घर का निजी और अंदरूनी मामला है, मतलब इंग्लिश में this is a personal and internal matter of his house. दूसरा एग्जाम्पल है कि हम उनके अंदरूनी मामलात में दखल नहीं दे सकते, मतलब इंग्लिश में we can not interfere in their internal affairs. तो अफेयर्स का मतलब मामलात, इंटरफेयर का मतलब दखल देना। ठीक है, तो मैंने अपने अंदरूनी शब्द को इंग्लिश और हिंदी में एग्जाम्पल के साथ में अच्छी तरह से समझ लिया है। Thanks for watching Educare desk.